दुस्तो अमर हो जाने के तरीकों की खोज इंसान कई सिदियों से करता आ रहा है हमेशा जिन्दा रह पाने की शक्ती दुनिया के हर इंसान के मन को ललचाती है कई समाज और धर्म अमरित्व को बुरा मानते हैं पर तब भी अपने पास कभी न खतम हो सकने वाले समय की शक्ती मन को ललचा ही देती है आये जानते हैं दुनिया भर में लिखी कुछ ऐसी पुरानी चीजों के बारे में जो इंसान को अमर बनाने की शक्ती रखती हैं आप देख रहे हैं फैक्ट जिनी दोस्तो जापानी लोग कथाओं के अनुसार समुदरों में जलपरी जैसा एक जन्तू पाया जाता है जिसे निंग्यों कहा जाता है जो बंदर और केकड़े जैसा दिखता है यो जन्तू समुदरों के गहराई में घूंता रहता है और अगर पकड़ लिया जाए तो तूफान और बुरा समय अपने साथ ले आता है कहा जाता है कि निंग्यों के मीट को खाने से इंसान तुरंधी अमर हो जाता है ताव धर्म की माने तो मरकुरी से निकलने वाला एक तत्व सिना बार भी इंसान को अनंत काल तक जिन्दा रख सकता है ताव धर्म के लोगों का मानना था कि सिने बार और सोना खाने से वो अपने गुण यानि कॉलिटी इस इंसान के शरीर को दे देंगी सिनबार का इस्तमाल अमर होने का एक केमिकल बनाने के लिए किया जाता था चैना में कई बार इसे बनाने की कोशिश भी की गई पर असली विधी ना पता होने के कारण उसे चकने के बाद ही कई लोगों की मौत हो गई ग्रीक कहानियों के अनुसार ग्रीक के भगवान जिन्हें ओलम्पियंस भी कहा जाता है जैसे कि जियोस उन्हें अपने अमरित्व मिलता था एम्रोशिया नाम के एक ड्रिंक से जो की शहत की तरह साथ करता था और सफेद कबूतरो दोरा उन तक पहुँचाया जाता था चाइनिस कहानियों में भी एक ऐसे ही फल पीच अफ इम्मॉर्टालिटी के बारे में बताया गया है जिसका पेड जेड के शाशक और उनकी पतनी दोरा लगाया गया था ये पेड हर 3000 साल बाद अमर कर देने वाले फल देता था जिसे राजा जेड बाकी देवताओं को भी दे जिससे वो सदा अमर बने रहते थे इस पेड की सुरक्षा मंकी किंग दोरा की जाती थी जिसने लालच में एक बार ये फल खुद खा लिया था जिसकी वज़े से उन्हें डंडिद भी किया गया आप सभी ने फिलासफर स्टोन यानि की पारस पत्थर के बारे में तो जरू सुना होगा इसमें एक तरीके का कैमिकल होता था जो लोहे के साथ रियक्ट करके उसे छूते ही सुना बना देता था कहा जाता है उस पत्थर को अपने पास रखने से वो रखने वाले को अमर बना देता था नौस लोगों के अनुसार उनके भगवानों के अमर रहने का रास था सोने के सेब ये सेब वसंत्रितु की देवी के बागों में आज भी उगाए जाते हैं। हिंदु धर में भी ये बताया गया है कि खर्बो साल पहले देवताओं और राक्षासों ने अमर होने के लिए साथ मिलकर समुद्र मन्थन करने की सुची थी। जिसके लिए उन्होंने एक परवत और सापों के राजा को रसी बना कर जादुई समुद्र को मतना चालू कर दिया। इस मन्थन में काफी चीज़े निकलने लगी। फिर आखरी में निकला अमरित जिसे भगवान विश्णू ने लड़की का रूप धारन करके असुरों को नहीं पीने दिया था। सुमेर कहानियों के अनुसार एक ऐसा पौधा है। हलाकि ये पौधा दिखता कैसा है इसके बारे में जादा नहीं बताया गया है। किशन धन भी अमर होने की सो से दूर नहीं रहा। उनके अनुसार अमर करने वाली चीज होती थी Holy Grail। ये वो कप है जिसे जीदिस क्राइस ने अपने आखरी खाने के समय समाल किया था। कहा जाता है जब प्राइस को क्रॉस पर चड़ाया गया था तो इसी कप में उनके ख प्राइक भी करें। साथी साथ ऐसे अद्बूत वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ये बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदां।